तारक महता का उल्टा चश्मा जीतने के लिए बोद आप फिला है कि ऐसा लग रहा है जिसे पंजा नहीं कुष्टी लड़ रहा हो पूरे बदन की तागर जोंगती है उन्से और अब आखरी मुकाबला होगा डॉक्तर हाथी और पोपटलाल के बीच में यह दिखी दर्शकों हाथी भाई की आखों में खून उतराया है चहरे पर एक अजीब सा टेंशन दिख रहा है और उसी के साथ माहौल में भी टेंशन पैल गया है सबी दशक दंग है कि आखरी लिए हो क्या रहा है यह हाथ मुझे दे दे हाथोर और यह क्या पोपटला ने हाथी भाई को पच्छाड दिया यह तो दुनिया के किसी आर्ट पे अजूबे जैसी बात है लेकिन हकिकत तो यही लग रही है और इसे किसाथ पोपटलाल हो गए है गोल मेरिल के बीजेता पटरकार पोपटलाल बांड़ तो फान एक्स्प्रेस जिसने नीवू चमच रच में चीटिंग की थी चीटिंग लेकिन आज गोकुल्दाम सुसाइटी में सब के सामने दिन दहाडे मेरा मतलब है रात दहाडे पंजा लड़ाने की वेस में डॉक्टर हाथी को हराखर मैंने एक नया इतिहास लिखा है एक नई मिसाल कायम की है और देश के उन तमाम दुबले पत्ले लोगों का नाम रॉषन किया है जिनका लोग आज तक मजाक उडाते आये है देखिये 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 मुझे देखिये इस मासूम चेहरे को मैं हूँ पत्रकार पोपटलाल पांडे पगड़ इसे अरे जीत ठूदे पिल आ. आप लोग खड़े कयो है ताली बचाई है जिटा हुआ जिटा हुआ जीत किया जिट गयाुआ एक एक पिल पूबश लडाने में कोई नीम्भुुठमच की रैस की तरहा चीटिंग तो नहीं किया ना? वापपू! इसमें क्या चीटिंग मेंता साब? मैंने क्या अपने और हाथी बाई का हाथ गम से चिपका दिया? क्या आप भी? अरा भाई तो पर जीते कैसे हैं? तक्नीक! नेता साब, इस पंजा लडाने के खेल में ताकत के साथ तक्नीका इस्तमाल करना पड़ता है देखें, मैं आपको समझाता हूँ समझिये, यह है मेरा हाथ यह हाथी बाई का हाथ खेल शुरू होते ही, मैंने हाथी बाई की कलाई को मोड दिया, S बस, फिर क्या है? खेल खता? बल बला पहलवान भी नहीं जीच सकता हम क्या करते हैं अकसर पूरे हाथ पर जोर देते हैं जो पुछ करना होता है वह यही करना होता है अपपू, पर यह दोनों आथ तो तेरे हाथ मैं आपको समझाता हूँ, मैं समझाता हूँ आईये हाथी भाई, लाईये अपना हाथ देंगे यह है हाथी भाई का हाथ और यह मेरा हाथ हम दोनों ने इस तरह से पंजे को लड़ा है और फिर आजवे जीदे आजवे जीदे आजवे जीदे आजवे जीदे यह तो डेमोंस्टषेशन था असल में तो में जीता हूँ अरे भाई, वोपतलाल तुँ जीता है तुने जो अब ही करके दिखाया ना वो यह तो मेंने किया सही बात है कि नहीं अरे रिटा, खड़ी गया हूँ अभी वी नाम अनूशकरो बच्चों में जीते हैं गोली, बच्चों में जीते हैं कोमल भावी, बड़े ही दुख के साथ बताना पड़ रहा है कि मर्थों में जीते हैं पत्रकार कोपट लाली, बच्चों में बड़ो, में बना फस्ट हिस्टॉ में दुखु कर रहा है। cuálु और ला ऑगर से बच्चों में। अर मुझे पूरा विश्वास से तुम हमेंचा फरस्थ हॉंगे स्वा करें आये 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 उच्छ विखर गया आये अंकल आपको नहीं चरना मैं चरो अरे अरे रुका रुका तरह नहीं हो यू अगर चलिए भाई बीध में शुरू कीजिये जल्दी चलिए नहीं कोमाल जी थे मैं धाम्यवाद थे में धाम्यवाद कर दो जा कर अअऊए है अब गाया खेंगो practically लागर चालास कि उरे कर इसका पेंगोर्णा और मेंरे है और में इसका प्रॉस्क आगा। कोड़े हो अया जोली हार के लग कंदों हार के निके में हम छाव्यालों को इसका कैसे सब हो घुट ऐाको जे अघए क्या बात है तो दोस्तों आपने देखा कि आज के गीम में कैसे कमाद हो गया तो इसी के साथ आज के खेल समाथ होते हैं तो मिरते हैं कल रात नए खेलों के साथ शुप रात री कि अधार अरे हां मा कल के खेल में तो वज्जा आगया वाँ हाँ सुंदर वीरा ने और टपूसन अदों बहुत बढ़े आयों जन किया हाँ है दो क्या है यह पांद्यों प्री अच्छो खेले हाँ कुष्णिमा मैं पाद रखती हूँ हुँ हुँ तपो के पापा तपो के पापा उठे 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 सोने दे अरे क्या सोने दे बापोजी आचा हैंगे तो डाटेंगे ना आये तो नहीं ना नहीं और अपी आएंगे भी नहीं उनका भी बदन दर्द कर रहा होगा मस्त शोरह होंगे वह आपका बदन दर्द कर रहा है मैंने बोला मेरा बदन दर्द कर रहा है नहीं अभी आपने बोलाना उनका भी तो भी का मतलब मैं भी बोला यहां? मैंने बोला उनका बदन दर्द कर रहा होगा वो अभी मस्त शॅराह होगा ऑप सम।ना ग़ी अभे मुझे क्यों भी शूना दिया मैंना बोला ना मैं भी बोला यहां? कोंपन बोला क्या? भी तु कभी! अभी बोले ना भी ओ... यह क्या माइडिया जिजा जी अपी तक सो रहे है दना उठाओ उठाओ इना उठाओ अरो वीरा मैं काब से उठा रहे हैं पर उठी नहीं रहे है लगता है उनका बदन दर्द कर रहा है मेरा बदन दर्द नहीं कर रहा है तो फिर आप सो क्यों रहे थे माइडिया जिजा जी जिस की लड़ी को बदन दर्द होता है उसे विस्तर छोड़ने की इच्छा नहीं होती है अब बले कुबूल ना करो आपको बदन दर्द हो रहा है देखा बदन मेरा दर्द नहीं कर रहा है यह देखा बस बस अटो ना नहीं जा रहा हूँ यह देखा बदन मेरा घीजा जी का बात्रूम से निकलने में कितना थेम लगता है थोड़ा टेम तो लगता है, क्यों? वह बापुजी वहाँ जल्दी उठ गए तो मुझे भी उनके साथ उठना पड़ा और बदंदर्द कर रहा है बेना, तो मैं सोच रहा हो के थोड़ी देर इदर सोजाओं हाँ मीरा तो सोच ऐस ज़सा और तुम्हारे जिजाझी का अनेका टेम होका ना उठागा खीूदी आप्सी तह्क्यू BENा किद्मी अच्ची होतु मीरा दीरा तो सयांदो आप्से के हमार थैंक्यू BENा *** *** कहा लोगा सेलबाज उञे है अभी किसका बदन दर्द कर रहा है अब अब तो योगा शन कर रहा हूं सवासन सवासन बहु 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 मैं नहीं जारू बहु बहु जी बपुजी बहु आज तुड़ा सुस्ती येसा लग रहा है तो एक कड़क चाय बना देना ठीक जीटा उड़गे बपुजी बड़ी मुश्किल से होना जगा है अब इना ने गया बोलो बपुजी मैं चाय बना कर लाती हूँ बपुजी कल जी कि हमें आप एक दम शानदार खेलेते हैं आपकर इतनी अनर्जी किस से मैं नहीं थी तेरे पेल में क्या हुआ कुछ ने बपुजी वह खलगरा अचानक से खेल लिया तो थोड़ा पेर जाम हो गया है बपुजी आई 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 काय दुखता है तरे देवापाय तपु से न नटूगा का और बागा ने क्या गेम्स लाए थे चुन-चुन के आई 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 सरका जरा अरे बैटू में इतनी जगा है मादवी ओ मुझे भी पानी में पेर रखने है में बहुत दर्द कर रहे है मादवी मेरे पेर जादा दर्द कर रहे है दो मिट रुको जरा कुछ भी कॉम मज़ा आ गया हाँ सुनो उटली नहीं वो सो रही है अभी तक? तो जगाओ उसको क्यों जगाओ सोने तो ना उसे वो भी बिचरी ठक गई है आराम करेगी तो रात को उत्सा और स्पूर्ती से खेलेगी आज भी खेलना है नहीं? हाँ प्रता नहीं आज कौनसे गेम होंगे मादवी मेरे खयाल से हाँ आप ही के खयाल से हम लोगों ने गेम की लिस्ट निकाली थी बास्केट बॉल, टेबल टेनिस, जिमनेस्टिक अणि कहते है अचर वरू कहते है? आर्चरी आर्चरी हाँ हम लोगों ने पूरी तायारी की थी लेकिन उसमें से एक भी गेम नहीं थी शिक्षक की प्लानिंग मनें अब ये टफू से ना हम लोग जो सोचते है उसे उल्टा ही सोचती है इसी लिए सोचो ही मद की कौनसी गेम खेलने बाले करेक्त है अभी आज जो गेम्स होंगी ना हम लोग वही खेलेंगे रोष पापाजी रोष पापाजी अजशन मैं क्या बोलता हूँ अपने गुकुल दामे ऐसा खेल मोट्साफ रोज जोना चेहेे और क्यो? वो क्या है ना… हम लोग गेमस केलेंगे और ऐसे अदक जाएगे और ऐसे मिल जूलके एक दूसरे की सेवा करेंगे पन आज ज़त को सब भी गेम हम ही को जीत ने वहाँ रोशन और हम मिल जूलगे ना आज खुब जीजान लगा देंगे आज के गेम तो हम ही दोनों मिलके जीते है वहाँ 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 आए पोपट लग भाई बैठिये नहीं नहीं को मल बाभी मैसे ही ठीक हूँ ऐसे तो तुम ठीकी हो अनले किन बैठ जा दवाई दो जल्दी से कोई दवाई दो बदन बहुत दर्द कर रहा है इतना सा खेला पुरा बदन इतना क्यों दर्द कर रहा है देखे अबदुलभाई हमारे शरीर को रोज उचलने कुदने भागने दौने की आदत तो है नहीं और फिर एक दिन में इतने घंटे खेलना और खेलने के पहले खेलने की तैयारी करना जोगिंग करना, एक्सराइजिस करना तो नेचर य दर्द तो शरीर में हो गई क्यों सही बात है कि नहीं अरे हाँ Chad avaj सही बात है श्या आध वाला था लेकिन फिर लगा कि आप बोलोगे इसलिए नहीं बोला आच्छा किया एक नट एक नट चारू को दवा लेने की जरूवत नहीं है क्यों यह बता किया पर चौथा कौन है क्यों मैं इंसान नहीं हूँ मुझे दर्द नहीं होता है मुझे दवा की जरूवत नहीं है मैं थका हुआ नहीं हूँ आप वो डॉक्टर है नहीं हूँ दॉक्टर नहीं हूँ इंसान तो हूँ दवाई तो वैसे भी नहीं मिलने वाली है इंसान को थोड़ा दर्द बरदास्ट करना चाहिए बले मैं डॉक्टर हूँ फिर भी मेरी यही सला है कि छोटी मोटी बीमारियां अगर बिना दवाईयों के ठीक हो जाए तो सेहत के लिए अच्छा होता है कामा का दवाईयों का गुलाम बनने के क्या ज़रूवत है क्यों को माल या राइट हंस क्या अच्पात हाना जो मसाज किना एकदम रिफ्रेश हो गए फास्ट लास हाँ तारग, एकदम से स्फूर्ती आ गएगी और हम दूसरे कड़े मुकाबले के लिए तैयार है लेकिन तारग आज कॉन से नए खेल होंगे कॉन से नए खेल होंगे यह तो पता नहीं लेकिन जिस हिसाब से पहले दिन के खेल हुए मुझे लगता है दूसरे दिन के खेल और जादा एकसाइटिंग होगे, जादा मज़ा आएगा तारग, एक बात काओं कुछ भी हो, हमें कड़ी महनत करके दो तीम गेम में तो विनर बनना ही है हाँ, हाँ, और हो सकता है इसी पहाने आप गोकुलधाम खेल रतनक अवर्ड जीच जाएँ लेकिन तारग, एक बात का ध्यान रखना पड़ेगा यह गोकुलधाम खेल रतनक अवर्ड लेने के लिए हे गोली, तू ता नेगिटिव क्यों सोच रहे है अरे टपू, खेल मोर्ड सब नहीं होने के चार कारण है मेरे पास चार कारण? हम् पहला, हमाए मुमी पाप थक गए है तो क्या आज वो खेलने आएंगे? गोली, तू उनकी चिंदा मत कर सब के घर पे अपना अपना इलाज चालू है सब लोग एकदब जोश में खेलेंगे हाँ और गोली, बाकी के तीन कारण बता हाँ हाँ दूसरा बारिश तीसरा बारिश गिरी, तो फ्लोर गिला हो जाएगा जाथा बारिश के वज़े से बिजली चलेगा इत्तो लेकिन गोली आज के खेल हम क्लब आउस में कहलने वाले है हाँ फिर बारिश का टेंचिन क्यों ले रहा है और हाँ यार और आज की गेम स्पेशली हमारे ममी पापा के लिए ना कितनी धमाल होगी ना हाँ यार यह तो मैं भूले क्या यार सच में बहुत दमाल होगी हाँ और ममी पापा को ऐसे खेल खेड़े देख कितना मसाएगा है ना हाँ इसलिए खेल मांच समतों जारी रहेगा वो भी पुरे जोश के साथ तो आज रात को मिलता है क्लोबाउज में येस गोकुलदाम खेल महत सव में अब हम वो खेल खेलेंगे जिसमें पतनी अपने पती को सारी पहनाएगी और सजाएगी मैं जानता हूँ इन दिनों चारों और बारिश का मजा उठा रहे लोग जिस तरह से चारों और बारिश का मौसम चायवा है ठीक वैसे ही गोकुलदाम खेल मौसम है खेलों का रंग चायवा है क्या शानदार खेल जानदार खेल बहिना दुगा का और बागा ने कमाल कर दिया जो खेल इंटर्डूस कियें वो इतने इंट्रेस्टिंग इतने फ़नी इतने मज़ेदार है कि देश का हर आद में उनका आनद उठा रहा है उनकी पॉपुलरिटी देखके ओलम्पिक्स वाले भी शायद अगले ओलम्पिक्स में इन खेलों को इंट्रूस कर दे लेकिन अभी ये पिटारा पूरी तरह नहीं खुला है अभी इस पिटार में बहुत सारे खेल बाकी है एक उदार मैं देदू अगला एक खेल ऐसा होने वाला है जसमें पत्नियां अपने अपने पती को साही पहनाएंगी मैं जानता हूँ सुनते ही आपके चाहरे पर मुस्कुराट आ गई जब सुनते ही मुस्कुराट आ गई है तो देखेंगे तो क्या होगा ठाक ही ठाक है बस देखते रहेंगे मेरे साथ तारक महता का उल्टा चश्मा अगर आपको सबसे पहले तारक महता का उल्टा चश्मा का अपडेट चाहिए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मद भूल